भारतिय क्रिकेट टीम वेस्ट इंडीज के दोरे पर जाने वाली है 12 जुलाई से पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा और ये जो दोरा होगा भारतिय टीम का केरेवियाई दोरा वो 13 अगस्ट को संपन्न होगा और इस दोरान भारतिय टीम वेस्ट इंडीज में दो टेस्ट मैच खेलेगी तीन वन डे इंटरनाशनल क्रिकेट मैचेज की सीरीज खेलेगी और इसके अलावा पाँच टी ट्वेंटी इंटरनाशनल भी होंगे तो इसके लिए भारतिय टीम का चैन अभी तक नहीं हुआ है लेकिन किन-किन खिलाडियों को भारतिय टीम में शामिल किया जा सकता है और किन खिलाडियों की छुट्टी हो सकती है इस पर जो है कयास लगाए जा रहे हैं तो आज हम टेस्ट मैचेज में चुकि वर्ल्टेस्ट चैन्पियनशिप का पाइनल भारत अभी रिसेंटली हा रहा है तो चुकि वो दर्द जो है ज्यादा हरा है तो आज हम बात करेंगे कि टेस्ट मैचेज में क्या परिवर्तन हो सकते हैं वेस्ट इंडीज दोरे पर और किन नए खिलाडियों को अवसर दिया जा सकता है नमस्कार आप देख रहें नियूज 22 कोप और मैहूरा की श्रंजन भारते क्रिकेट टीम दो टेस्ट मैचों की सीरीज खेलने के लिए वेस्ट इंडीज जाने वाली है 12 जुलाई से पहला क्रिकेट टेस्ट मैच खेला जाएगा और अब जो इन सब के बीच सबसे बड़ा सवाल उभर कर सामने आ रहा है वो ये आ रहा है कि WTC फाइनल में हार के बाद क्या भारतिय टीम में कुछ परिवर्तन किये जाएंगे तो अगर हम बात करें तो अगर जो सबसे बड़ा परिवर्तन हमें देखने को मिल सकता है वो चतेश्वर पुजारा के रूप में देखने को मिल सकता है भारत के लिए एक सब से ज्यादा टेस्ट मैच खेलने वाले चतेश्वर पुजारा का Recent years में performance उनके अस्तर के अनुसार नहीं रहा है बलकि आप ये कह सकते हैं कि उनका प्रदर्शन निराशा जनक ही रहा है और जब पिछले तीन सालों से उन्हें अवसर दिये जा रहे हैं कभी कभी बीच बीच में कुछ एक इनिंग्स आते हैं उनकी ओर से लेकिन वो ऐसे नहीं हैं और अब ये वक्त आ गया है कि आप किसी नए खिलाडी की तरफ देखें तो सवाल उठता है कि चतेशवर पुजारा की जगह पर कौन तो इसमें जो एक पहला बड़ा नाम जो आ रहा है और सुनने में ये आ रहा है और ये खबरें जो है आ रही हैं कि यशस्वी जैसव पहला ने IPL में तो अच्छा परफॉर्मेंस किया ही जो रेंड़ी ट्रॉफी उन्होंने खेले और जो डोमेस्टिक क्रिकट में उनका जो डेज मैचों में परफॉर्मेंस रहा है वो बेहतरीन रहा है और इस वज़ा से ऐसा लगता है कि उन्हें वेस्ट इंडीज में भार लेने को बीताब हैं और उनकी भी कोशिश होगी कि वो जो है रेड़ बॉल क्रिकट में अपनी एक पहचान बनाएं और चुकि मौजुदा दौर का जो क्रिकट है उसमें एक ऐसे बैटर की जरूरत होती है जो कि सड़ली कुछ थोड़ी देर में मैच का नक्षा बदल दे जैसा कि Travis Head ने WTC के फाइनल में किया था तो यहाँ पर चितेश्वर पुजारा की विदाई जो है वो ज्यादा तर विशेशग्या मानते हैं कि शायद हो जानी चाहिए लेकिन हमें इंतजार करना होगा देखते हैं आगे क्या होता है इसके अलावा जो खबरे आ रही है वो खत्ब हुई उसके बाद आपको वाइट बॉल क्रिकेट उन्होंने खेली फिर IPL आ गया उसके बाद WTC का फाइनल आ गया तो हो सकता है कि इन में से कुछ खिलाडी वेस्ट इंडीज दोरे के लिए रेस्ट मांगें या सेलेक्टर्स उन्हें रेस्ट दे दें दोनों ही बा धोकना पड़ता है इन्हें तो ऐसी स्थती में जो BCCI है और टीम मैनेजमेंट है वो चाहेगा कि सिराज और शमी को बचा कर चला जाए ताकि वो वंडे के विश्व कप में भी खेलते हुए नजर आए और साथी साथ एश्या कप में भी खेलते हुए दिखें तो ऐसी स्थ प्रति में हो सकता है कि इन दोनों को वेस्ट इंडीज दोरे से विश्राम दे दिया जाए जिसकी कि मुझे पूरी संभावना दिख रही है और मुझे लगता है अब इनकी जगा कौन का जब सवाल आता है तो लगता है कि इनकी जगा लेने के लिए भारत में कई प्रतिबा तो मुझे लगता है कि उन्हें अवसर दिया जा सकता है अर्शदीब काउंटी क्रिकेट खेल रहे हैं तो मुझे लगता है कि उन्हें टीम में शामिल किया जा सकता है वो एक लेफ्ट हैंड बॉलर हैं तो वो एक वेरियेशन जो है भारतिय टीम को दे सकते हैं जैदे वु टेस्ट मैच में शामिल किये जाएंगे ये देखना दिल्चास्पोगा चोकि मैं उम्रान को टेस्ट मैचों में खेलते हुए देखना पसंद करूंगा जो उनकी गती है जहां उन्हें जो है स्पिल मिलेंगे छोटे-छोटे स्पिल में वो तीन-चार स्पिल में आकर बॉलिंग कर पाएंगे अब वन डे इंटरनाश्टल में क्या होता है कि अगर आप सेटल डाउन नहीं हुए तो फिर वापसी की संभावना नहीं होती लेकिन टेस्ट मैचेज में गेनबाजों को ये अफसर मिलता है कि अगर अच्छे शुरुआत न भी हो तो आप वापसी कर सकते हैं तो उमरान मली के एक नाम है इसके अलावा तमाम तेस गेनबाज तो हैं ही चाहे वो आप कुल्देब के बात कर लें मौसीन के बात कर लें जदे वो नाटकट हैं तो ये कोई भी खिलाड़ी उमेश यादव हैं तो ये सब रहते हैं ये देखना दिल्चस्प होगा लेकिन मुझे लगता है कि शमी और सिराज को विश्राम दिया जाएगा जहां तक रोहित शर्मा और विराट कोहली की बात है तो मुझे लगता है कि देखिए ये पूरे दोरे के लिए तो टीम में शामिल नहीं किये जाएंगे चुकि टेस्ट मैचेज भी होने हैं वन डे इंटरनाशनल भी होना है और टी ट्विंटी इंटरनाशनल भी होना है तो मुझे लगता है कि तीनों format में तो ये दोनों खिलाडी भी नहीं खेलेंगे इन दोनों को भी विश्राम दिया जाएगा अब ये देखना है कि इन्हें किस format में विश्राम दिया जाता है तो जादा संभावना ये मान के चलिए कि इन्हें T20 International वाले format में जो है वो विश्र विश्राम दिया जाएगा क्योंकि One Day International का इस बार विश्राम कप होना है तो उसमें तो इन दोनों की भागेदारी सुनिश्चित है तो ये दोनों शायद वो खेलना पसंद करें इसके अलावा ये दोनों test matches भी खेलना पसंद करेंगे क्योंकि जो क्रिकेटर्स होते हैं उनक एक और जो बात है कि KS भारत का क्या होगा चुकि KS भारत ने जो WTC का final हुआ उसमें विकेट के पीछे तो अपने काम के साथ नयाई किया है उनकी विकेट कीपिंग अच्छी रही है लेकिन जहां तक विकेट के आगे उनके प्रदर्शन की बात करें मतलब कि उनकी बैटि करने लगी थी कि क्या KS भारत को भी टेस्ट टीम से बाहर किया जाएगा लेकिन जिस तरह से इशान किशन ने दिलिप ट्रॉफी खेलने से इनकार किया है इस जोन के लिए उससे लगता है कि इशान किशन को बता दिया गया है कि आप वाइट बॉल क्रिकेट पर फोकस करें मतलब One Day International और T20 International पर ही फोकस करें तो ऐसी स्थती में आप मान कर चलिए कि KS भारत ही West Indies में भी टेस्ट मैचों में भारतीय टीम के लिए विकेट कीपिंग करते हुए नजर आएंगे वैसे जो कौन-कौन से खिलाड़ी शामिल किये जाएंगे इस बात की सही जानकारी तो तभी होगी जब BCCI की ओर से टीम का एनाउंस्मेंट होगा लेकिन ये कुछ अटकले हैं कुछ कयास हैं जो लगाए जा रहे हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किये अभी आपसे अनुमत चाहूंगा इजाज़त दें नमस्कार